हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही ज़्यादा tasty and healthy tea time snacks. ये टेस्टी तो है ही, साथ ही बहुत ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसे हम बनाएंगे राइस फ्लावर, चावल के आटे के साथ। तो ऐसे टेस्टी healthy snacks के लिए सबसे पहले मैंने रखा एक पैन और उसमें मैं डाल रही हूँ दो कटोरी पानी। उसके बाद हाफ टी स्पून ऑयल और half teaspoon chilli flakes, one four teaspoon हल्दी है, थोड़े से करी लीव्स हैं जिनको मैंने चॉप कर लिया है और थोड़ा सा हरा धनिया है। नमक हाफ टी स्पून, आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके जब इसमें बॉईल आएगा तब हम इसमें डालेंगे दो कटोरी चावल का आटा। जिस कटोरी से मैंने पानी लिया है उसी कटोरी से मैं दो कटोरी चावल का आटा डाल रही हूँ। जब पानी में बॉईल आएगा तब हमें ये आटा डालना है। आटा डालकर इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब यहाँ पे हम गैस का फ्लेम स्लो रखेंगे और इसे कंटिन्यूसली मिक्स करना है। पानी जितना रहेगा हमें आटा भी उतना ही लेना है। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ। ऑफ करके इसे एक बार हम इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे ढककर रख देंगे तब तक जब तक कि ये थोड़ा सा नॉर्मल नहीं होता है, मतलब कि इसे हम हाथ से अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर सकते। अभी मैंने गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ढक दिया है। अब थोड़ी देर बाद जब ये आटा थोड़ा सा नॉर्मल हो गया है, मतलब मैं इसे हाथ से ईजीली हैंडल कर पा रही हूँ, तो इसे हम लोग हाथ से इस तरीके से मसलते हुए एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। वैसे तो दो कटोरी आटे के लिए दो कटोरी पानी सफिशिएंट होता है। अगर फिर भी आपको थोड़ा ड्राई लग रहा है तो आप एक दो टीस्पून पानी डाल सकते हैं। अब आटा मैंने अच्छे से बना लिया है। उसके बाद इसका एक बॉल बना लेते हैं। जिस साइज़ का आपको रोटी बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप बॉल बना लेना। उसके बाद थोड़ा सा चावल का आटा डस्ट करके इसकी हम एक चपाती बना लेंगे, जैसे हम लोग नॉर्मल रोटी बेलते हैं उसी तरीके से। अगर ज़रूरत हो तो थोड़ा सा हम और चावल का आटा यूज़ करेंगे और इसकी एक पतली चपाती बनाएंगे। जनरली हम लोग नमकीन मैदे से बनाते हैं, बट अगर इस तरीके से चावल के आटे से बनाएंगे तो ये हेल्दी तो रहेगा ही, साथ ही ये बहुत ज़्यादा Crispy Crunchy है और बनाना भी आसानी है। अब इस तरीके से मैं पिज़्ज़ा कटर से या नाइफ़ से कॉर्नर हम कट कर लेंगे। कॉर्नर नहीं भी कट करने से चलेगा, बट इस तरीके से कट करने से जो हमारे शेप है नमकीन के वो बहुत अच्छे से रहेंगे। अब मैंने कॉर्नर्स कट कर लिए हैं। उसके बाद आप इससे या फिर यहाँ पे मैं ये वाला स्पून यूज़ कर रही हूँ जिससे हम लोग गुजिया बनाते हैं, उससे मैं कट कर रही हूँ ताकि जो हमारा नमकीन है उसमें एक कॉर्नर में अच्छा खासा डिज़ाइन बने। आप चाहो तो नाइफ़ से भी इसे सिंपल काट सकते हैं या फिर डायमंड की बजाय आपको जो शेप चाहिए उस शेप में आप इसे कट कर सकते हैं। अब मैंने इसे कट कर लिया, आप देख सकते हैं इसका जो शेप है वो बहुत ही अच्छे से लग रहा है। साइड में इस तरीके से एक डिज़ाइन बना है क्योंकि मैंने ये वाला स्पून यूज़ किया है। अब मैं इनको निकाल रही हूँ एक प्लेट में और एक तरफ मैंने तेल गर्म होने रख दिया है।
इसी तरीके से हम लोग बाकी सारे नमकीन भी कट कर लेंगे। अब तेल गरम हो गया है, इसमें मैं डाल रही हूँ कटे हुए चावल आटे के नमकीन। एक बार में जितने आते हैं हमें उतने ही डालने हैं। डालने के बाद एक बार हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद मीडियम हाई फ्लेम पर ऊपर नीचे पलटते हुए इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये हल्के ब्राउनिश या क्रिस्पी नहीं होते हैं। अब ये अच्छे से ब्राउनिश हो गए हैं, बस हमें इतना ही फ्राई करना, इससे ज़्यादा नहीं। अब ये फ्राई हो गए, मैं इसे निकाल रही हूँ प्लेट में। प्लेट में निकाल कर इसी तरीके से हम बाकी सारे नमकीन को भी फ्राई कर लेंगे। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में रखकर वन मंथ तक भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये हमारे नमकीन बन गए हैं। मैंने निकाल रही हूँ प्लेट में। प्लेट में निकाल कर इसी तरीके से मैं बाकी सारे नमकीन भी बना लूँगी। ये नमकीन आप किसी फेस्टिवल में भी बना सकते हैं, as a tea time snacks भी यूज़ कर सकते हैं। अब आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.